हेलो स्टूडेंट्स, अब हम लोग करेंगे एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर वन। तो चलिए बच्चों, पहले हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं कि क्वेश्चन में क्या बोला गया है। Draw a quadrilateral A B C D. हमें एक चतुर्भुज बनाना है A B C D where A B is equal to six centimetre, B C का वैल्यू दिया है सेवन सेंटीमीटर, सी डी दिया हुआ है हमें six point five centimetre, D A दिया है फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। और एक बच्चों हमें कोण दिया हुआ है जिसका परिमाप है 105 डिग्री। ठीक है बच्चों, एक कोण दिया हुआ है हमें 105 डिग्री। इसमें हमें क्या दिया, चार साइड दिया है और एक कोण दिया है। हमें क्या बनाना है, एक चतुर्भुज बनाना है। तो पहले तो बच्चों हम इसका रफ डायग्राम बनाएंगे, उसके बाद हम लोग इसका फेयर डायग्राम देखेंगे। तो चलिए बच्चों बनाते हैं अपना एक रफ डायग्राम। एक चतुर्भुज बनाना है तो आप कैसे भी एक चतुर्भुज बना लीजिए यहाँ पे, जैसे मैं बना रही हूँ सपोज ऐसा। ठीक है, आप कैसे भी बना सकते हो, क्योंकि ये क्या है, एक मोटा मोटी डायग्राम है। लेकिन बच्चों सबको पेंसिल से बनाना है। और एक बात याद रखना है बच्चों, जो इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं जिसमें हमें एंगल, हमें कोण दिया हुआ है, उसके लिए हमें एक प्रोटेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है बच्चों, हमें प्रोटेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी। ऐसे टाइप के क्वेश्चंस में हमें प्रोटेक्टर की बहुत ज़रूरत पड़ेगी, तो ये होना बहुत ज़रूरी है आप लोग के पास। तो चलिए बच्चों हम लोग देख लेते हैं। देखो ये है मेरा एक रफ डायग्राम, इसका हम लोग नाम दे देते हैं ए बी सी और डी। ठीक है, ये चतुर्भुज है ए बी सी डी, जिसमें हमें क्या क्या माप दिया हुआ है। ए बी दिया है सिक्स सेंटीमीटर, मतलब ए और बी ये हमें दिया हुआ है ए बी सिक्स सेंटीमीटर। उसके बाद बी सी का माप दिया है सेवन सेंटीमीटर, बी सी ये दिया है हमें सेवन सेंटीमीटर। उसके बाद दिया है बच्चों हमें सी डी जो कि क्या है छः दशमलव पाँच सेंटीमीटर, सी डी छः दशमलव पाँच। ठीक है, उसके बाद डी ए दिया है पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर, डी ए ये आपका दिया है पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर। फिर दिया है हमें कोण बी जो कि है एक सौ पाँच डिग्री, कोण बी यानी कि ये वाला कोण, ये वाला कोण का माप दिया है हमें कितना बच्चों, एक सौ पाँच डिग्री। ठीक है, तो बहुत सिंपल है बच्चों, इस टाइप के डायग्राम्स बनाने बहुत ज़्यादा ही सिंपल है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। पहले हमने क्या देखा, ए बी बनाया है सिक्स सेंटीमीटर का। ओके स्टूडेंट्स, तो पहले हम लोग ए बी बना, लेकिन उससे पहले बच्चों आप लोग क्या करना, चलो पहले हम ए बी से ही स्टार्ट करते हैं। एक हम ए बी बनाएंगे सिक्स सेंटीमीटर का। ये देखो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा हो गया सिक्स सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट्स, ये है मेरा ए बी जिसका माप मुझे दिया है सिक्स सेंटीमीटर। अब बच्चों हमें क्या करना है, हमें ये वाला एंगल बी बनाना है जो कि कितना है एक सौ पाँच डिग्री का। ठीक है, तो हम अब ये बी बनाएंगे यहाँ पे।
कोण बी बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे बच्चों, हमें प्रोटेक्टर की, प्रोटेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। हम क्या करेंगे, प्रोटेक्टर का जो ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला दिस, ये वाला हिस्सा जो होता है बच्चों, उसको हम लोग रखेंगे बी में, ऐसे करके। और देखो बच्चों, ये वाला जो लाइन है, ये लाइन, ये वाला जो लाइन है बच्चों, दिस लाइन, ये वाला लाइन हमेशा जो होगा इस लाइन के साथ आना पड़ेगा, ठीक है, एकदम मिलना पड़ेगा। जैसे कि देखो ये। और एक बच्चों, एक बात आप लोग याद रखना, देखो प्रोटेक्टर में हमारा क्या होता है, देखो यहाँ से भी हमारा ज़ीरो स्टार्ट होता है, ठीक है। यहाँ से भी हमारा जो कोन सब, जो डिग्री सब जो दिया हुआ है, ज़ीरो, फिर ten degree, twenty degree, thirty degree, ऐसे कर करके क्या है, ऊपर वाले में भी हमें क्या दिया हुआ है, ज़ीरो से लेके वन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है, वन हंड्रेड डिग्री तक दिया हुआ है, सॉरी सेल्सियस नहीं, वन हंड्रेड डिग्री तक हमें दिया हुआ है। वैसे ही बच्चों आप लोग और एक चीज़ ध्यान दे सकते हो कि यहाँ पे देखो जो नीचे वाला जो है, नीचे वाले में भी हमें क्या दिया हुआ है, ज़ीरो से लेके वन हंड्रेड डिग्री तक, ठीक है। ऊपर वाले में भी हमें दिया हुआ है ज़ीरो से लेके वन हंड्रेड डिग्री तक, और यहाँ से भी हमें क्या दिया हुआ है, ज़ीरो से लेके वन हंड्रेड डिग्री तक। अब आप लोग बोलोगे मैम हम कौन सा लेंगे, ऊपर वाला स्केल देखेंगे हम लोग कि नीचे वाला स्केल देखेंगे? इसको देखना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है बच्चों। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हमें बी, बी का माप चाहिए कितना, 105 डिग्री है ना। अब आप बोलोगे मैम यहाँ पे भी तो 105 डिग्री आ रहा है, ये है 110, उसके बाद 100, अ, 105 ना, देखो ये है 100 डिग्री, 100 डिग्री का ये वाला पोर्शन क्या हो गया बच्चों, 105 हो गया। सेम अगर आप अभी छोटा वाला स्केल देखोगे जो कि ज़ीरो यहाँ से स्टार्ट होता है, तो यहाँ पे भी आप बोल सकते हो कि ये एक हंड्रेड हो गया, तो 100 के बीच में मतलब ये वाला जो पॉइंट होगा ये क्या होगा आपका 105 होगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे बच्चों, पहले तो हम इसको बी में रखेंगे, ठीक है, ऐसे करके ये वाला पॉइंट इसमें और ये लाइन इसमें। देखो ये वाला पॉइंट हमने एकदम इसमें रखा है, बी का पॉइंट, और ये वाला पॉइंट देखो एकदम कॉन्साइड कर रहा है ना, एकदम टच कर रहा है, मिल रहा है एक दूसरे को। और ये लाइन देखो बच्चों, ये लाइन और ये लाइन पूरा मिल रहा है, ठीक है। लेकिन अब एक चीज़ आप लोग ध्यान देना, हम ये वाला लाइन लेंगे कि हम ये ज़ीरो वाला लाइन लेंगे? बोलो बच्चों हम कौन सा लाइन लेंगे? हम ये वाला लाइन लेंगे कि हम ज़ीरो वाला लेंगे? हम लेंगे ज़ीरो से, क्योंकि हम ज़ीरो से माप रहे हैं ना बच्चों, ज़ीरो से ही तो डिग्री मापा जाता है। स्केल में भी कभी हम लोग कहीं से किससे मापते हैं, ज़ीरो से ही हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि ये आपका स्केल है, यहाँ पे अगर हम मापने जाएंगे तो हम कहाँ से मापेंगे, ये ज़ीरो से ही मापेंगे, है ना बच्चों, ना कि हम लोग यहाँ से मापेंगे, इधर से नहीं मापते, हम लोग ज़ीरो से मापते हैं। सेम यहाँ पे भी हम लोग क्या करेंगे, हमें ज़ीरो से मापना है, मतलब ज़ीरो का ये वाला पॉइंट इस लाइन में टच करना चाहिए, ओके। देखो यहाँ पे क्या होगा, इधर से देखो ये वाला पॉइंट कर रहा है आपको बी को टच, ठीक है, ये वाला पॉइंट बी को टच कर रहा है। और ये वाला जो लाइन है बच्चों देखो, ये लाइन क्या कर रहा है, ज़ीरो को पूरा टच कर रहा है। अब हम यहाँ से देखेंगे हमारा 105 कौन सा होता है। देखो हमारा, हम यहाँ से नापेंगे, ठीक है, ये ज़ीरो को टच कर रहा है ना, ये तो नहीं कर रहा है टच, यहाँ पे तो कोई लाइन नहीं है हमारा जो ज़ीरो को टच कर रहा है। हमारा लाइन कहाँ पे, इस साइड में है, और ये लाइन हमारा ज़ीरो को टच कर रहा है, मतलब हम ऐसे करके मापेंगे। अब ऐसे करके अगर हम देखेंगे टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी ऐसे करके यहाँ पे हो गया हमारा हंड्रेड, और ये जो पॉइंट है ये क्या हो गया हमारा वन हंड्रेड फाइव डिग्री, ठीक है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, ये वाला जो पॉइंट है और ये वाला जो बी वाला पॉइंट है इसको हम लोग ज्वाइन कर लेंगे हमारे स्केल की मदद से, ठीक है। इसको हमने क्या किया बच्चों, ज्वाइन कर लिया स्केल की मदद से। और ये जो हमारा जो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना कोण बन गया हमारा, एक सौ पाँच डिग्री। इतना तक समझ में आ गया बच्चों। अब हमें क्या करना है, हमारा ये वाला लाइन हमें चाहिए, यहाँ से लेके ये बीसी वाला चाहिए हमें, और हमें क्या चाहिए, एडी चाहिए, ठीक है। पहले तो हम लोग क्या करेंगे बच्चों, ये सबको हम लोग यहाँ पे रफ में बना लेते हैं। आप लोग भी सब लोग इसको रफ में बना लीजिए। देखो बच्चों, मैंने क्या किया अभी, ये जितने भी मेरे माप थे यहाँ पे सेवन सेंटीमीटर, सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, उसको मैंने यहाँ पे रफ में ड्राइंग कर लिया, इसको मैंने यहाँ पे बना लिया ताकि मुझे कॉम्पास से मेजर करने में ईजी हो जाए, ठीक है बच्चों। तो आप भी ऐसे करके बना लेना साइड में। अब देखो बच्चों, हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए अभी एडी चाहिए फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, बीसी चाहिए सेवन सेंटीमीटर और डीसी चाहिए सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बीसी ले लेते हैं। बीसी कितना है, सेवन सेंटीमीटर। तो बच्चों यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी देख सकते हैं कि हमने यहाँ से लेके यहाँ तक हम लोगों ने क्या पहले ही मान माप कर लिया था, है ना। प्रोटेक्टर के थ्रू हमने जब ये एंगल बना रहे थे हमने ज्वाइन कर लिया था इसको, लेकिन हमें यहाँ से लेके यहाँ तक कितना चाहिए, सेवन चाहिए। तो अब हम लोग देख लेते हैं, देखो सेवन कितना होगा, प्रोटेक्टर से माप कर लो आप लोग। यहाँ पे रखेंगे, यहाँ से लेके मेरा इतना, ठीक है, इतना क्या है मेरा सेवन, ओके। तो हम क्या करेंगे, बी में रखेंगे, उसके बाद यहाँ पे ऐसे करके कट करेंगे। ऐसे करके हमने क्या बनाया, एक बित्तो चापोती एक बना दिया हमने ऐसे करके, ठीक है, बी में रख के। तो आप क्या करना बच्चों, अभी अब हम क्या करेंगे, इस लाइन को इस बित्तो चापोती से हम लोग ज्वाइन करेंगे। इस लाइन को हम लोग क्या करेंगे बच्चों, पूरा बित्तो चापोती से ज्वाइन कर दे, मिला देंगे हम लोग, ठीक है।
तो यहाँ तक वाला जो पॉइंट है ये मेरा कितना आएगा बच्चों, यहाँ से लेके मेरे यहाँ तक का माप कितना है, सेवन सेंटीमीटर, क्योंकि ये बित्तो चापोती कितने का मैंने खींचा था, बॉर्डो सेवन सेंटीमीटर का, ठीक है। आप लोग यहाँ पे चेक करके देख भी सकते हो। जैसे ये क्या है मेरा ज़ीरो, और यहाँ पे देखो सी, ज़ीरो से लेके यहाँ तक दिस सेवन सेंटीमीटर, ओके, ये सेवन सेंटीमीटर हो गया। और जिसका नाम क्या है, सी, तो ये मेरा क्या हो जाएगा बच्चों, सी हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, देखो अब हमें ये वाला लाइन बनाना बाकी है और ये वाला लाइन बनाना बाकी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बच्चों, ए और डी, ए और डी बनाते हैं। इसका माप कितना दिया हुआ है हमें, 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मैंने दिया ही हुआ है 5.5 सेंटीमीटर, बस हमें क्या करना है, कॉम्पास में इसको मेजर कर देना है। ऐसे करके मैंने मेजर कर लिया 5.5 सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है बच्चों, ए में रखना है, ए में रखो और यहाँ से एक बित्तो चापोती खींचो, किसका, बॉर्डर रेडियस 5.5 सेंटीमीटर का, ओके। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, 5.5 सेंटीमीटर। उसके बाद देखो बच्चों, डीसी कितना है हमारा, 6.5 सेंटीमीटर, डीसी 6.5 सेंटीमीटर है। मीन्स पहले हम क्या करेंगे, कॉम्पास में मेजर कर लेंगे 6.5 सेंटीमीटर, ओके। यहाँ से लेके यहाँ तक मेरा हो गया 6.5 सेंटीमीटर, देख सकते हो आप लोग, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी बच्चों, ध्यान से देखो, अब मैं क्या करूँगी, ये सी में रख के मैं ऐसे करके खींचूंगी। अब मैं क्या करूँगी, सी में रखूँगी और जो पहले वाला जो मेरा बित्तो चापोती था इसको मैं ऐसे करके कट कर दूँगी, ठीक है। कट कर दिया मैंने। अब आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मुझे मिला छेद, एक छेद मुझे कहाँ मिल गया, इधर मिल गया। ये देखो यहाँ पे मुझे क्या मिल गया, दोनों बित्तो चापोती ने एक दूसरे को क्या क्या कट किया। आप लोग को लग रहा होगा कि ये वाला बित्तो चापोती कितना छोटा सा है ना, तो इसको आप लोग बड़ा भी कर सकते हो। यहाँ से लेके यहाँ तक मैंने कितना लिया था बच्चों, 5.5 लिया था ना, तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, इसके लिए दोबारा 5.5 का मेजरमेंट लेना पड़ेगा, माप लेना पड़ेगा। उसको क्या करेंगे हम लोग, ए में रखेंगे, ऐसे करके आप लोग इसको बड़ा भी कर सकते हो, ठीक है। देखो हो गया ना ये आप लोगों का। अब हमें क्या करना है बच्चों, ये वाला जो पॉइंट था, ये पॉइंट क्या है हमारा, ये पॉइंट है हमारा डी, ओके। ये पॉइंट क्या है हमारा, डी, तो यहाँ पे हम लोग डी लिख देंगे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे बच्चों, डी और ए को ज्वाइन कर लेंगे ऐसे करके, और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सी और सॉरी सी और डी को हम लोग ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। अब आप लोग देख सकते हो हमें क्या मिल गया, हमारा एक क्वाड्रिलेटरल, एक चतुर्भुज हमें मिल गया ए बी सी डी। अब यहाँ पे इसका जो माप था वो हम लोग परिमाप सब लिख लेंगे। ये था मेरा 5.5 सेंटीमीटर, ओके, और ये मैंने कितना का लिया था, 6.5 सेंटीमीटर। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये 5.5 और ये है 6.5 सेंटीमीटर। तो ये जो मिला बच्चों हमें, ये हमारा हो गया ओरिजिनल डायग्राम।